My dear friends, today I am taking doctrine of public policy. साथियों, यह DOCTRINE OF PUBLIC POLICY बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसका हिंदी में अनुवाद है लोक नीति का सिद्धांत। साथियों, लोक नीति का सिद्धांत क्या है? नीति का प्रश्न विधानमंडल से संबंधित होता है। न्यायालय का कार्य विधानमंडल द्वारा घोषित विधि को लागू करना है। नीति संबंधी प्रश्नों पर न्यायालय द्वारा अपने को अलग रखने की प्रवृत्ति के पीछे कई कारण हैं। प्रथम यह है कि न्यायालय का कार्य विधि जैसी है उसी का इंटरप्रिटेशन करना है, यानी उसी का अर्थ ठीक ढंग से करना है, नहीं कि विधि जैसी होनी चाहिए। द्वितीय, लोक नीति के बारे में निश्चितता एवं विश्वसनीयता का अभाव होता है। न्यायाधीश बरो के अनुसार लोकनीति एक उद्दंड घोड़ा है और जब आप इस पर सवार हो जाते हैं तो यह पता नहीं चलता कि यह आपको कहाँ ले जाएगा। अतः न्यायिक निर्णय के लिए लोकनीति बहुत ही असुरक्षित और अविश्वसनीय आधार है और न्यायालय इस घोड़े पर सवार होते समय यदि उन्हें अवश्य ही सवार होना पड़े तो सतर्क रहेंगे। न्यायाधीश सुब्बाराव के अनुसार यद्यपि सैद्धांतिक रूप से परिवर्तनशील संसार की असाधारण परिस्थितियों के अधीन एक नया शीर्षक लोकनीति विकसित करना स्वीकार्य है, तो भी आजकल नए शीर्षकों को खोजना समाज के हित में उचित नहीं है। उच्चतम न्यायालय ने कहा, यद्यपि लोकनीति का सिद्धांत विधि की शाखा के रूप में प्रतिपादित किया है, यानी उच्चतम न्यायालय ने क्या कहा है, यद्यपि लोकनीति का सिद्धांत विधि की शाखा के रूप में प्रतिपादित किया है, फिर भी इसे बहुत ही उद्दंड घोड़े के रूप में वर्णित किया जाता है। देखो, सुप्रीम कोर्ट ने भी ये कहा है, इसको विधि की यानी लॉ का सब सब सेक्शन के रूप में इसको लागू किया है, लेकिन फिर भी इसे उद्दंड घोड़े के रूप में वर्णित किया जाता है। यानी सुप्रीम कोर्ट भी इस पब्लिक पॉलिसी को उद्दंड घोड़ा मानता है।
साथियों, देखो कितना, कितनी अच्छी पॉलिसी है और इसका विवरण देखो कितना अच्छा है। क्या है? नीति का प्रश्न विधानमंडल से संबंधित होता है, यानी विधानमंडल का प्रश्न है, ये कोर्ट का प्रश्न नहीं है। न्यायालय का कार्य विधानमंडल द्वारा घोषित विधि को लागू करना है, यानी नीति का प्रश्न विधानमंडल का है और विधानमंडल के द्वारा जो भी लॉ बनता है उसको लागू करना ये न्यायालय का काम है। नीति संबंधी प्रश्नों पर न्यायालय द्वारा अपने को अलग रखने की प्रवृत्ति के पीछे कई कारण है। यानी क्या है, न्यायालय नीति संबंधी प्रश्नों पर अप, अपने आप को अलग रखते हैं। न्यायालय भी इस नीति यानी DOCTRINE OF PUBLIC POLICY से डरते हैं, वो इस पर काम नहीं करना चाहते। यदि उनको काम करना भी पड़ जाए तो बहुत सावधानी से वो इस पर काम करते हैं और बहुत ही निश्चितता से देखते हैं इसको, यानी इसका ठीक से अर्थ निकालते हैं और ठीक से इसको लागू करते हैं, क्योंकि न्यायालय भी इस नीति का, इस नीति को लागू करने में कुछ हिचकिचाता है। साथियों, न्यायाधीश बरो के अनुसार देखो, न्यायाधीश बरो ने कितनी बढ़िया बात की है। लोक नीति एक उद्दंड घोड़ा है और जब आप इस पर सवार हो जाते हैं तो ये पता नहीं चलता कि आपको कहाँ ले जाएगा। अतः न्यायिक निर्णय के लिए लोकनीति बहुत ही असुरक्षित और अविश्वसनीय आधार है। और न्यायालय इस घोड़े पर सवार होते समय यदि उन्हें अवश्य ही सवार होना पड़े तो बहुत सतर्क रहते हैं। साथियों, न्यायाधीश बरो ने तो इस नीति को एक उद्दंड घोड़े के समान बताया है। वो ये कहता है उद्दंड घोड़ा कैसा होता है? बहुत ही नालायक घोड़ा होता है और उसके ऊपर जो सवार सवारी करता है, सवार को ये पता नहीं है कहाँ ले जाएगा, क्यों? वो अपनी, अपने ढंग से भागता है, दौड़ता है, कहीं जाता है, वो सवार के हिसाब से नहीं चलता। तो इसलिए जैसे उद्दंड घोड़े का नहीं पता वो कहाँ ले जाएगा, इसी प्रकार से इस पब्लिक पॉलिसी का भी, इस नीति का भी ये नहीं पता कि इसका रिजल्ट क्या होगा। इसलिए इससे कोर्ट भी डरते हैं, यानी इस पर काम करने से हिचकिचाते हैं। न्यायाधीश सुब्बाराव के अनुसार सैद्धांतिक रूप से परिवर्तनशील संसार की असाधारण परिस्थितियों के अधीन एक नया शीर्षक लोकनीति विकसित करना स्वीकार्य है। यानी सुब्बाराव जी क्या कहते हैं, एक आजकल परिवर्तनशील समाज के अंदर एक नया शीर्षक मिला है, चलो उसको स्वीकार तो करते हैं, लेकिन नए शीर्षकों को खोजना समाज के हित में उचित नहीं है।
और उच्चतम न्यायालय ने क्या कह दिया? यद्यपि लोकनीति का सिद्धांत विधि की शाखा के रूप में प्रतिपादित किया है, यानी सुप्रीम कोर्ट कहता है लोकनीति को एक सबसेक्शन के आधार पर तो लागू कर दिया, लेकिन इसको उद्दंड घोड़े के समान ही समझना चाहिए। ये सुप्रीम कोर्ट का भी डिसीजन है। तो साथियों, ये DOCTRINE OF PUBLIC POLICY देखो कितनी अच्छी ये पॉलिसी है और इसका देखो विश्लेषण कितना अच्छा है। आप देखिए, अब पब्लिक पॉलिसी में आता क्या है? देखो पब्लिक पॉलिसी में क्या आता है, मैं थोड़ा ये बताना चाहूंगा। नीति संबंधी विषय न्यायालयों के क्षेत्र में नहीं माना गया है और ये कहा जाता है कि न्यायालय का विधानमंडल की नीति या किसी निर्वाचन के विशिष्ट परिणाम से कोई संबंध नहीं है। फिर भी कुछ मामलों में नीति को लागू करना आवश्यक हो सकता है, जैसा कि घेरूलाल पारिख में मुख्य न्यायाधीश सुब्बाराव ने इंगित किया कि नीति संबंधी सिद्धांत ऐसे मामलों में लागू किया जा सकता है जहां जनता की स्पष्टता और स्वीकार्य हानि सिद्ध कर दी जाती है। अनेक मामलों में न्यायालय ने नीति संबंधी निर्णय लिया है। विशेषतः यह निर्णय सामाजिक विधानों में संबंधित है। आरक्षण नीति स्वयं में एक नीति संबंधी प्रश्न है। साथियों, ये है जैसे आरक्षण नीति है, ये नीति संबंधी प्रश्न है। और इसमें क्या है, बालाजी बनाम मैसूर राज्य में न्यायाधीश गजेंद्र गडकर ने यह निर्णय किया कि सामान्यतः 50% स्थान आरक्षित होने चाहिए और 50% स्थान खुली प्रतियोगिता के लिए खुला रखा जाना चाहिए, यानी 50% का रिजर्वेशन और 50% ओपन सीट। यानी ये ऐसी पॉलिसी है, या, यानी जो ये हमारी जो इसे नीति में जो ये नियम आया जो मैंने बताया, कौन सा नियम साथियों? आरक्षण नीति। ये मैंने एक एग्जाम्पल दिया, इसको ध्यान रखना। यानी इस पब्लिक पॉलिसी का एक एग्जाम्पल आपको दिया, एग्जाम्पल देना पड़े तो आरक्षण नीति ये पब्लिक पॉलिसी के अंदर आ, आता है। और इसमें क्या डिसीजन लिया गया? 50% का आरक्षण और 50% का आरक्षण नहीं, ओपन सीट, यानी 50% सबके लिए। ये है पब्लिक पॉलिसी साथियों। तो मैंने थोड़ा इसको और विस्तार से बता दिया और मैं ऐसा समझता हूं कि पब्लिक पॉलिसी यानी लोक नीति का सिद्धांत आपको समझ आ गया होगा। इस लोक नीति के सिद्धांत से न्यायालय भी डरता है। न्यायालय ये कहता है कि ये तो विधानमंडल का विषय है और न्यायालय को कभी इस पर काम भी करना पड़े तो बड़ा सतर्क रहता है, बड़ी, बड़ा सोच विचार के काम करता है।
और बरो ने तो ये कह दिया कि लोक नीति क्या है, एक उद्दंड घोड़ा है, ये पता नहीं कहाँ ले जाएगा, ये चालक को पता ही नहीं होता, ये तो अपनी मर्जी से जा पता नहीं कहाँ पहुंचा देगा। तो ये उद्दंड घोड़े के बराबर, यानी लोक नीति की तुलना उद्दंड घोड़े से की है बरो ने। और न्यायालय ने भी कह दिया, उस सुप्रीम कोर्ट ने भी ये कहा है, हमने इस लोक नीति को लागू तो कर दिया एक सब सेक्शन के रूप में, लेकिन इसको उद्दंड घोड़ा ही मानना चाहिए। तो ये है साथियों पूरा विश्लेषण। और मैं अंत में आपसे ये कहना चाहता हूँ साथियों, मेरे चैनल का नाम है Maths by Dharamvir Singh Dabas. Please मैं बहुत रिक्वेस्ट रोज़ाना आपसे करता हूँ और आप मेरा ये एक छोटा सा काम बस कर दिया करो, मेरी ये रिक्वेस्ट है। थैंक्स।